सबसे पहले तो समस्त देशवासियों को आज गुरु नानक जयंती की हार्दिक बधाई, जिसे प्रकाश पर्व के रूप में हम लोग मनाते हैं। साथियों, आज नरेंद्र मोदी सरकार ने तीन कृषि काले कानूनों को वापस लेने का फैसला किया है। देश भर में किसान इसके लिए आंदोलन लंबे समय से कर रहे थे और राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा ने भी इसके लिए पांच चरणों में आंदोलन घोषित किया हुआ है और 10 दिसंबर को Bharat Bandh भी घोषित किया हुआ है। और इस Bharat Bandh को बहुजन क्रांति मोर्चा, भारत मुक्ति मोर्चा, राष्ट्रीय किसान मोर्चा, राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा, राष्ट्रीय आदिवासी एकता परिषद, भारतीय विद्यार्थी युवा मोर्चा, बेरोजगार मोर्चा जैसे तमाम राष्ट्रीय संगठनों का समर्थन भी प्राप्त है। इससे सरकार को ये मैसेज गया कि अभी ये जो आंदोलन होने जा रहा है, जो Bharat Bandh का आंदोलन होने जा रहा है, इस Bharat Bandh के आंदोलन से बहुत ज़्यादा बड़ा Bharat Bandh होगा, क्योंकि इसके पहले भी बहुजन क्रांति मोर्चा के माध्यम से और बामसेफ भारत मुक्ति मोर्चा के माध्यम से एनआरसी सीए को लेकर के भी Bharat Bandh किया जा चुका है और 13 पॉइंट रोस्टर के मुद्दे पर भी नरेंद्र मोदी को झुकाने का काम पहले किया जा चुका है। तो इसलिए दबाव में आकर के नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये बात घोषित की गई कि वो तीन कृषि काले कानूनों को वापस ले रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इसके पहले भी तीनों कृषि कानूनों पर स्टे लगा के रखा हुआ है। नरेंद्र मोदी जी की ये जो घोषणा है कि वो तीन कृषि काले कानूनों को वापस ले रहे हैं, इस पर तब तक विश्वास नहीं किया जा सकता जब तक कि ये तीनों कृषि कानून वापस नहीं ले लिए जाते, क्योंकि आज भी अपने संबोधन में मोदी जी ने जो बातें कही, उन बातों में मोदी जी ये मानने के लिए तैयार नहीं हैं कि वो तीन कृषि कानून जो हैं वो किसानों के विरोध में है। ये बात मोदी जी ने स्वीकार नहीं किया है, बल्कि मोदी जी ने ये कहा है कि ये तीन कृषि कानून किसानों के हित में ही हैं, मगर हम लोगों को, किसानों को उनका हित समझाने में फेल हो गए, इसलिए हम इसको वापस ले रहे हैं। तो इससे ही एक बात हम लोगों को समझ लेनी चाहिए कि मोदी जी अभी भी इस बात से सहमत हैं कि वो तीन कृषि कानून किसानों के फेवर में ही है, लेकिन जनता के दबाव में आकर के वो तीन कृषि कानून को वापस लेने का काम कर रहे हैं। आंदोलन के दबाव में आकर के तीन कृषि कानूनों को वापस लेने की घोषणा वो कर रहे हैं। इसका एक बड़ा कारण 2022 का चुनाव भी है।
2022 के चुनाव को लेकर के भी ये रणनीति हो सकती है, लेकिन जिस तरीके से मोदी जी लगातार पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने का काम कर रहे हैं, लगातार जो सरकारी संपत्तियां हैं उसको पूंजीपतियों को देने का काम कर रहे हैं, निजीकरण करने का काम कर रहे हैं, इससे एक बात स्पष्ट है कि वो किसानों की ज़मीन पर, किसानों की फसलों पर भी पूंजीपतियों का कब्जा करवाना चाहते हैं। लेकिन चुनाव जीतने की दृष्टि से और जन आंदोलनों के दबाव में आकर के उन्होंने ये फैसला लेने का काम किया है। इसलिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा के माध्यम से हम ये घोषित करना चाहते हैं कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा का जो आंदोलन है और 10 तारीख का जो Bharat Bandh है, वो 10 तारीख का Bharat Bandh भी होगा और आगे के चरण का जो हमारा जेल भरो आंदोलन है वो जेल भरो आंदोलन भी देश भर में किया जाएगा। और जब तक ये तीनों कानून वापस नहीं होते तब तक ये आंदोलन जारी रहेगा। दूसरा एक बहुत बड़ा मुद्दा किसानों का है कि पूंजीपति कोई भी सामान बनाता है तो उसकी कीमत वो स्वयं ही निर्धारित करता है, लेकिन किसानों की उपज की कीमत भी पूंजीपति निर्धारित करता है। ये किसानों के साथ बहुत बड़ा अन्याय है। तो इसलिए किसान एमएसपी की भी मांग कर रहे थे, लेकिन एमएसपी की गारंटी के बारे में मोदी जी के द्वारा कुछ भी नहीं कहा गया है। ये भी किसानों के साथ में धोखाधड़ी करने का ही मामला है। तो इसलिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा का ये जो आंदोलन है, ये आंदोलन एक तो किसानों के मुद्दे को लेकर के चलता रहेगा। दूसरा, इसके अलावा इस आंदोलन का जो एक और बड़ा मुख्य मुद्दा है, जाति आधारित गिनती का बड़ा मुख्य मुद्दा है। इसके अलावा एनआरसी सीए का मुद्दा है, ईवीएम में जो घोटाला होता है उसका मुद्दा है, पुरानी पेंशन बहाली का मुद्दा है और निजीकरण में भी एससी एसटी ओबीसी को आरक्षण मिले ये मुद्दा है, निजीकरण बंद किया जाए ये मुद्दा है। तो ऐसे जो तमाम मुद्दों को लेकर के राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा का आंदोलन है और जो 10 तारीख का Bharat Bandh है वो जारी रहेगा और 10 तारीख को Bharat Bandh किया जाएगा। मोदी सरकार की नीयत ठीक नहीं है तो हम उनके ऊपर विश्वास नहीं कर सकते, क्योंकि आज के भी उन्होंने अपने संबोधन में इस बात को स्वीकार नहीं किया है कि तीन कृषि कानून किसानों के विरोध में है। तो मौका देख करके दोबारा भी उसके लिए कोई साजिश किसानों के साथ में हो सकती है, इसलिए किसानों को सतर्क रहना चाहिए।